जय हिंद जय भारत दोस्तों दोस्तों आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि भारत से पहली अंतराष्टिय उडान कब हुई थी और कितने सन में हुई थी कितने तारीख को हुई थी इसके इलावा हम ये भी जानेंगे कि भारत में किस राज से पहला अंतराष्टिय उडान भारा गया था और किस देश के लिए उड़ाया गया था उस सब के इलावा हम ये भी जानेगे कि उसमें कितने लोग सामिल थे पहली अंतराश्टिय उड़ान में और कौन से विमान कमपनिया थी इन सभी टॉपिक्स के बारे में इस वीडियो में हम जानेगे तो चलिए दोस् आठ जून और 949 इस भी को उड़ाया गया था और अगर हम राज जी की बात करें कि कौन सी राज जी से ये पहली अंतराश्टिय उड़ान उड़ाया गया था तो दोस्तों महरास्ट के मुंबई के यरपोर्ट से ये उड़ान भरा गया था जो लंदन देश के लिए उड़ गुजदार और उस टाइम 949 इस भी में उस अंतराश्टिय फ्लाइट का जो टिकट का दाम था वह 1720 रुपया था जो बहुत ही जादा था उस टाइम के एकॉर्डिंग अभी के टाइम से तो इसको नर्मल कह सकते हैं लेकि 949 इस भी में 1700 रुपया होना बहुत ही मुश्कि इस ए फ्लाइट में कुल 35 लोग सामिल थे यान 25 लोग सामिलते और यह पहली अंतराश्ट्य फ्लाइट टाटा यह यह लाइंस के द्वारा किया गया था और 248 SB के हाल ही में Tata Airlines को सरकार ने खरीद लिया था और Tata Airlines का नाम चेंज करकर एर इंडिया हुआ था इसके बारे में अल्रेडी चाइनल पर वीडियो अपलोड है कि कैसे Tata Airlines को सरकार ने खरीदा और फिर सरकार से Tata ने खरीद लिया जैसा के हाल ही में यह ऐसा हुआ है कि Tata जो Airlines था इंडिया की जो Airlines थी उसको Tata ने फिर खरीद लिया है यानि रतन Tata इसको खरीद लिया है तो कैसे यह पहले प्राइबेट विवान कमपनी थी फिर सरकारी हुई फिर सरकारी से अब प्राइबेट हो गई है इन सभी के बारे में अल्रेडी चाइनल पर वीडियो अपलोड है आपको डिस्क्रेप्शन में भी लिंक मिल जाएगा या आप आई बटन से भी उस वीडियो को देखकर समझ सकते हैं तो दोस्तो हम आते हैं में टॉपिक्स पे दोस्तो जो 35 लोगों को सामिल करके बारे बज़े रात को मुंबई के एरपूर्ट से ये अंतराष्टिय फ्लाइट जो पहली अंतराष्टिय फ्लाइट उड़ी थी वो 10 जून को लंदन पहुंची क्योंकि बीच में दो देख में भी ये फ्लाइट लेंड हुई थी पहले देख में ये मिस्र में भी लेंड हुआ था मिस्र के काहिरा एक जगा है वहां पे लेंड हुआ था फिर वहां से रोम भी लेंड हुआ था फिर रोम से उड़ने के बाद ये लंदन गया था तो इस तरह दो दिन इस फ्लाइट को लग गया था पूरे होने में एक्जेक्ट यही कहा जाता है कि मुंबाई से उड़कर ये लंदन के लिए पहली उड़ान जो अंतराश्टिय कराय गया था वो मुंबाई से लंदन गया था और इसमें 35 लोग जो सामिल थे इसमें जाम और वसमें इंडीया नोग बदे भाग लेने वाले ते वो दो खिलाडी भी उसमें सामिल थे इसके लेवा बड़े-बड़े मुंबइ के उद्धोग पति भी सामिलते इन सभी लोगों को मिला कर टूटल 35 लोग इस पहले अंतराष्टिय फ्लाइट में सामिल होकर मुंबई से लंदन गये थे और उन दिनों इसे अकास की रानी कहा जाता था जो येर इंडिया उन दिनों थी इसे अकास की रानी कहा जाता था 248 इस भी में अधिकतर देशों के पास अपना इंटरनेशनल फ्लाइट नहीं थी लेकि भारत यह करनामा कर दिखाया था भारत के पास अपना इंटरनेशनल फ्लाइट हो गया था तो उमीद करता हूँ दोस्तों आपको वीडियो ये अच्छा लगा होगा मिलते हैं अगली व भारत